Hello friends, welcome back in my video. आइए आज मैं आपको एक और ear लोब की वीडियो दिखाती हूँ। ये देखिए, मैं दिखाती हूँ आपको मैंने कितने इजी तरीके से ear लोब किया। जिन फ्रेंड्स के कान ज़्यादा बड़े हो चुके हैं, जिनके कान के होल बहुत बड़े हो चुके हैं, उनके लिए ये वीडियो है। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर कीजिए, इससे किसी की हेल्प भी हो सकती है। फ्रेंड्स, ये देखिए, मैंने आज तीन ear लोब किए, मैंने तीनों की वीडियो आपको दिखाई और देखना मैंने कैसे इनके कान के छेद को बंद किया। ये एक बहुत ही आसान तरीका है, बहुत ही अच्छा और बहुत ही इजी तरीका है। सबसे पहले मैं अपने क्लाइंट के कान डिटॉल से साफ़ करती हूँ। ये मैंने कॉटन में थोड़ी डिटॉल ली और बहुत अच्छे से इसको साफ़ कर दिया। फ्रेंड्स, वीडियो को एंड तक देखना। ये मेरा ear लोब रिपेयर नाम से एक लोशन है जो मार्केट से मिल जाता है। मैंने एक ईयरबड लिया और उसमें थोड़ा सा डिप किया लोशन में, और जो हमारा कान का छेद है उसे आगे से और पीछे से दोनों साइड से बहुत अच्छे से राउंड राउंड करके घुमा दिया। फ्रेंड्स, जो ये लोशन है हमारे जो कान का छेद है उसमें बहुत अच्छे से लग जाना चाहिए। इसे लगाते टाइम हल्की सी ईचिंग होती है, इसमें दर्द नहीं होता, कोई टांका नहीं लगता और हमारा कान का छेद बिल्कुल बंद हो जाता है। यहाँ पे बिल्कुल नई स्किन आ जाती है, हमें पता भी नहीं चलता हमारा कान पहले छीदा हुआ था। ये देखिए, मैंने बहुत अच्छे से टाइट करके टेप लगाई। ये देखो, मैं हाथ से दबा दबा के अच्छे से इनको अच्छे से टेप लगा दी। ये इनका दूसरी साइड का कान है। मैंने इनके दोनों कानों के छेद बंद किए। इसको भी मैंने ऐसे ही डिटॉल से बहुत अच्छे से साफ किया। फिर ear लोब में ईयर रिपेयर नाम से जो लोशन आता है, मैंने उसको ईयरबड में लिया और ऐसे राउंड राउंड घुमा दिया। लोशन हमारा अच्छे से कान के छेद पे लग जाना चाहिए। फिर मैंने ऐसे ही देखो टेप लगा दी। सारे बाल को हटाकर, जो छोटे छोटे बाल होते हैं उनको पीछे हटा के बहुत अच्छे से मैंने हाथों से दबा दबा के टेप लगा दी, क्योंकि फ्रेंड्स दबाना इसलिए ज़रूरी है अच्छे से चिपक जाए और ये हमें चार पाँच दिन तक रखनी है। ये देखिए, ये हमारा दूसरे नंबर का ear लोब है। इसका भी मैंने ऐसे ही लोशन लगाया, ऐसे ही पहले डिटोल से साफ़ किया, फिर मैंने इसको लोशन लगाया।
और फिर ऐसे ही टेप लगाई। ये सेम प्रोसीजर मैंने इनके साथ किया। इनके भी दोनों कानों का छेद मैंने बंद किया। फ्रेंड्स, वीडियो को एंड तक देखना। मैं एंड में आपको दिखाऊँगी जो मेरे पास ये पाँच दिन के बाद टेप उतरवाने के लिए आए तो अंदर से कैसे कान निकलते हैं। तो ये भी देखना कैसे रिजल्ट आता है इसका। मैंने कैमरे के सामने ही टेप उतारी है। जो भी रिजल्ट होगा वो कैमरे के सामने ही होगा। ये देखिए, मैंने इनको भी ये जो डॉक्टर टेप आती है कपड़े वाली, बहुत अच्छे से प्रेस करके अच्छे से टेप लगाई। और मैं इनको पाँच दिन बाद दोबारा फिर अपने पार्लर पे बुलाऊँगी और इनकी टेप ओपन करूँगी। अब की बार मैंने टेप ओपन करते हुए भी इनकी वीडियो बनाई है, तो आप वो भी देखना, ऑन the chair result देखना इसका कैसा रिजल्ट आया, और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना कि आपको कैसा लगा। ये देखिए, ये अब पाँच दिन हो चुके हैं। पाँच दिन के बाद ये मेरे पास टेप उतरवाने आए हैं। ये मैं धीरे धीरे से अच्छे से स्किन से अलग करूँगी। ये स्किन पे बहुत ज़्यादा चिपकी हुई होती है। ये देखिए, देखते हैं इसके अंदर से क्या निकलता है। ये हमने उतारी पीछे से भी। ये देखिए, जहाँ मैंने जो ईयर earlob नाम का जो लोशन लगाया था, वहाँ से ये हल्का ब्लैक हो चुका है। ये देखिए, इनका जो छेद है ये थोड़ा ब्लैक हो चुका है। इसमें हल्का सा जख्म बना हुआ है, बिल्कुल हल्का सा। और ये ये देखिए, ये मैंने एक कान की उतारी, अब मैं ये दूसरे कान की टेप उतारने लगी हूँ। ये मैंने धीरे धीरे स्किन से अलग किया, क्योंकि फ्रेंड्स थोड़ा सा ये टेप हम उतारते तो है ना, तो इसमें थोड़ा सा दर्द महसूस होता है, क्योंकि ये स्किन को ज़्यादा चिपकी भी होती है। ये देखिए, इसमें भी ऐसे ही हल्का सा ब्लैक कलर का थोड़ा सा ये निशान निकला है। अब मैं इसको ओपन छोड़ दूंगी। पाँच दिन मैंने टेप से के साथ ये बैंड करके रखा, अब मैं चार पाँच दिन इसको ओपन छोड़ दूंगी। और ये देखिए, ये तीसरे नंबर का ये भी मैंने किसी की टेप ओपन की है। इनका थोड़ा सा जख्म बाकी है, ये चेक कराने के लिए आए थे मेरे पास, बाकी इनकी रिपेयर हो चुकी है। ये हल्का जो जख्म है ये भी धीरे धीरे ठीक हो जाएगा। और इनका भी मैंने पाँच दिन पहले earlob किया था। ये देखिए, मैं इनकी भी अब वो टेप ओपन करूँगी।
ये देखिए फ्रेंड्स, कई जो मेरी फ्रेंड्स है कमेंट बॉक्स में पूछती हैं कि हमें तो कान गीला करने के लिए बोला है, हम कान बार बार पट्टी को गीला करते हैं। ऐसा कुछ नहीं है फ्रेंड्स, मैं किसी को भी ये नहीं बोलती, बल्कि मैं बोलती हूँ ये गीला नहीं होना चाहिए। तो मतलब ये अच्छे से वर्क करता है, गीला होने के बाद थोड़ा सा ये जख्म ज़्यादा बढ़ जाता है। और ये देखिए ड्राई में भी बहुत अच्छा काम करता है। ये देखिए मेरा ये जो, ये भी थोड़ा सा ब्लैक निशान निकला है। ये देखो, इनका ये चार दिन बाद का टेप उतारने के चार दिन बाद का रिज़ल्ट है। ये देखिए लगभग इनका ठीक हो चुका है, थोड़ा सा ये निशान है, ये भी ख़त्म हो जाएगा। तो ऐसी ही वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल पर बने रहे।